जय हिंद, आप सभी का स्वागत है आज के बेहतरीन सेशन में। कैसे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे छत्तीसगढ़ करंट अफेयर। जो करंट अफेयर की सीरीज चल रही है दोस्तों, उसमें आज हम नवंबर माह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले है दोस्तों। अभी आने वाले जितने भी एग्जाम है दोस्तों, उसमें लास्ट सिक्स मंथ का करंट अफेयर पूछा जाता है, ठीक है। अभी जो रिसेंट नवंबर माह से ज़्यादा क्वेश्चन लिए जाएंगे, तो ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। छत्तीसगढ़ में एक नवंबर से कितने साल तक के बच्चों का आधार कार्ड घर बैठे बनाया जाएगा? ये योजना दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार का महत्वाकांक्षी योजना है। ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, पाँच साल। इससे संबंधित और भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। इसके लिए दोस्तों पेरेंट्स को कॉल करना होगा टोल फ्री नंबर पे। नंबर क्या है, वन फोर फाइव फोर फाइव पर, ठीक है दोस्तों, कॉल करना होगा, टोल फ्री नंबर है, याद रखेंगे। इससे उन्हें अपॉइंटमेंट मिल जाएगा और उस तारीख को दस्तावेज पूरे होने पर मितान घर बैठे आधार कार्ड बनाकर जाएंगे, ठीक है दोस्तों। बच्चों का आधार कार्ड घर में ही बनने की यह सुविधा मुख्यमंत्री मितान योजना में जोड़ी गई है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ के चौदह नगर निगमों में मुख्यमंत्री मितान योजना चल रही है। सरकार जल्द ही इसे प्रदेश के सभी नगरीय निकायों में लागू करने वाली है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, चौदह नगर निगमों में, क्लियर है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कार 2022 का क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, इसलिए मैंने सेपरेट वीडियो अपलोड किए हैं, जिसमें दोस्तों प्रथम से लेके अभी तक किनको किनको पुरस्कार दिया गया है सभी को मैंने वहां पे डिस्कस किए हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर आप लोग देख सकते हैं। अभी आने वाले जितने भी एग्जाम होंगे दोस्तों एक वर्ष में, वहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे एक से दो नंबर का, तो वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। क्वेश्चन देखिए, हाल ही में छत्तीसगढ़ से किसने भिलाई में आयोजित ग्लैमर इवेंट में मिस इंडिया का खिताब जीता है? किसके द्वारा जीता गया है दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन से ऑप्शन के साथ जाएंगे? जी दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, रिया एक्का। देखिए यहाँ पे स्थान पूछा जा सकता है, कौन से जिले से है? जशपुर, ठीक है दोस्तों, नाम आपको याद रखना है, जशपुर बगीचा क्षेत्र, ठीक है। पूरा मैं बता देता हूँ आप लोगों को, बगीचा क्षेत्र के डगडौआ, डगडौआ गांव, ठीक है दोस्तों। स्थान आपको नाम याद रखना है, जशपुर जिले के बगीचा क्षेत्र के डगडौआ गांव के, ठीक है। अगर हम 2020 की बात करें दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। 2020 में रिया एक्का मिस सरगुजा चुनी गई थी, ठीक है दोस्तों। क्या चुनी गई थी? मिस सरगुजा। तो इतने चीज़ें आपको याद रखना है दोस्तों इस क्वेश्चन से संबंधित। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ।
रायपुर में आयोजित राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में कितने देशों के कलाकार शामिल हुए? कितने देश आए हुए थे दोस्तों? जी दोस्तों, अगर आप ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, दस। कौन कौन सा देश है दोस्तों, यहाँ पे नाम देख लीजिएगा, पर्टिकुलर एक भी नाम आ सकता है। राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में 28 राज्य, 7 केंद्र शासित प्रदेशों सहित 10 देश, ठीक है, कौन कौन सा है? मोजाम्बिक है, टोगो है, इजिप्ट है, मंगोलिया है, इंडोनेशिया है, रूस है, न्यूजीलैंड है, साइबेरिया है, रवांडा है और मालदीव के। ठीक है दोस्तों, सभी देशों के कलाकार ने आदिवासी नृत्य की झलक दिखाकर दर्शकों को मंत्रमुग्ध किया। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, दस देशों के आए हुए थे दोस्तों रायपुर में, कहाँ? साइंस कॉलेज मैदान में। ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। बड़ सुग्घर बोरे बासी पुस्तक किनके द्वारा लिखा गया है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा A, doctor Sudhir Sharma. Next question देखिए, छत्तीसगढ़ में अन्य पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों की गणना हेतु कौन सा ऐप है? कौन से ऐप का यूज किया गया था दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन में हम बी ऑप्शन के साथ जाएंगे, सी जी क्यू डी सी। ठीक है दोस्तों, इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़ क्वांटिफाइबल डाटा कमीशन, याद रहेगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ में राज्योत्सव के मौके पर इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय द्वारा उन्नत की गई फसलों की कितनी नई किस्में जारी की गई है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है दोस्तों, ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, पाँच। कौन कौन सा है यहाँ पे देख लीजिएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो नया दिया गया है, पहला है कुसुम फसल का, सेकेंड है दोस्तों अलसी फसल का, तीसरा है गेहूं फसल का और चौथा है दोस्तों धनिया फसल और पांचवें नंबर पे है हल्दी फसल का। ठीक है, इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य दूध उत्पादन में कौन से स्थान पर है? कितने स्थान पे है दोस्तों? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, अट्ठारहवें स्थान। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर प्रति व्यक्ति पूछा जाता है तो आपको याद रखना है दोस्तों 159 ग्राम। ठीक है, क्लियर है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा छत्तीसगढ़ बिजनेस समिट 2022 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इंदौर में, हैदराबाद में, नया रायपुर में या फिर नई दिल्ली में? जल्दी से अपना आंसर टिक करें।
जी दोस्तों, इस क्वेश्चन में हम डी ऑप्शन के साथ जाएंगे, नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ का चौथा लक्ष्मण झूला का निर्माण किस जिले में व किस नदी पर किया जाएगा? कहाँ पे किया जाएगा दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, दुर्ग शिवनाथ। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, शिवनाथ नदी के महमरा, ठीक है, महमरा घाट पे। कहाँ पे बनाया जाएगा? महमरा घाट पे। अगर लागत की बात करें दोस्तों तो लागत कितनी आने वाली है? तीस करोड़ रुपए, ठीक है, तीस करोड़ का। क्लियर है, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार ने जिले के किस स्थान में मिल उद्योग खोलने का फैसला लिया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B, BNC mill Rajnandgaon. BNC mill Rajnandgaon से बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, मैंने अपने वीडियो में सभी क्वेश्चन को कवर किया है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रदेश में राज्य स्तरीय युवा उत्सव का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? यहाँ पे डेट दिए गए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, 12 जनवरी से 14 जनवरी 2023। यहाँ पे ध्यान देंगे दोस्तों, राज्य स्तरीय पूछा गया है, ठीक है। अगर आपसे जिला स्तरीय पूछा जाएगा तो 16 नवंबर से 10 दिसंबर तक, ठीक है दोस्तों, अभी चल रहे हैं जिला स्तरीय। उसके बाद दोस्तों संभाग स्तरीय होगा, कौन से डेट में? 11 दिसंबर से 31 दिसंबर तक, ठीक है। उसके बाद राज्य स्तरीय होगा 12 जनवरी से 14 जनवरी तक, ठीक है। क्लियर है, याद रहेगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ के किस जिले में देश का सबसे बड़ा मिलेट प्रसंस्करण प्लांट स्थापित किया गया है? कौन से जिले दोस्तों? ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, कांकेर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीति आयोग द्वारा प्रति माह जारी किए जाने वाले डेल्टा रैंकिंग में बेहतरीन कार्य करने के लिए नारायणपुर जिले को देश में कौन सा स्थान दिया गया है? कौन सा स्थान है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, चौदहवां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश में एकमात्र ऐसा राज्य कौन है जहां बेरोजगारी दर सबसे न्यूनतम है? कहाँ पे है दोस्तों? उड़ीसा है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है या फिर इनमें से कोई नहीं? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, छत्तीसगढ़। कितनी है दोस्तों ये आप लोग कमेंट कीजिएगा। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ में टीबी के मरीजों को निश्चय पोषण योजना के तहत दी जाने वाली पाँच सौ रुपये की राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? कितना हो गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, सात सौ रुपये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिल्ली में आयोजित F I C C I agri startup summit एवं अवार्ड 2022 में छत्तीसगढ़ से किसे मोस्ट इनोवेटिव एग्रीकल्चर स्टार्टअप का अवार्ड दिया गया है? किन्हें दिया गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन में हम डी ऑप्शन के साथ जाएंगे, रितेश कुमार टांग। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य के किस विभूति को मध्य प्रदेश में नारी शक्ति सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है? किनको किया गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, तीजन बाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भगनी प्रसूति सहायता योजना की सहायता राशि को दस हजार से बढ़ाकर कितना कर दिया है? कितना बढ़ाया गया है? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, बीस हजार, जस्ट डबल। ठीक है दोस्तों, बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। छत्तीसगढ़ के किस पर्वतारोही का नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है? किसका किया गया है दोस्तों? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, नैना सिंह धाकड़। अगला क्वेश्चन देखिए, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा खरखरा जलाशय का नाम परिवर्तित कर किनके नाम पर करने की घोषणा की है? ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, जल्दी से अपना आंसर टिक करें। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, राजीव गांधी। यहाँ पे और ध्यान दीजिएगा, खरखरा मोहंदी घाट परियोजना का नामकरण दाऊ प्यारेलाल बेलचंदन के नाम पर करने की घोषणा की गई है। ठीक है, पहला तो ये है दोस्तों जो क्वेश्चन में दिया गया है, उसके बाद है खरखरा मोहंदी घाट परियोजना का नामकरण दाऊ प्यारेलाल बेलचंदन। ठीक है, नाम आपको याद रखना है, बेलचंदन के नाम पे करने की घोषणा की गई है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ से किसने शतरंज में पहला इंटरनेशनल मास्टर टाइटल का खिताब जीता है? किनके द्वारा जीता गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B, S Dhananjay. Next question देखिए, राष्ट्रीय स्तर पर छत्तीसगढ़ से किसे सरस्वती सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है? किनको किया गया है दोस्तों? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B, Dushyant Verma. Next question देखिए, लोक कवि ठाकुर पूरन सिंह की स्मृति में दिया जाने वाला सूत्र सम्मान से इस वर्ष किसे सम्मानित किया जाएगा? किनको किया जाएगा दोस्तों? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा B, Sanjay Alang. Next question देखिए, छत्तीसगढ़ राज्य उप स्वास्थ्य केंद्र स्तर पर एनक्यूएस सर्टिफिकेशन हासिल करने वाला देश के कौन से क्रम का राज्य बन गया है? कौन सा क्रम है दोस्तों?
जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ का पहला राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन सर्टिफाइड उप स्वास्थ्य केंद्र कौन बना है? कौन सा है दोस्तों? जी साथियों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D, health and wellness centre Amleshwar. अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य में सभी शासकीय प्राथमिक एवं मिडिल स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों में उनकी प्रतिभा के अनुरूप कौशल विकसित करने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? कौन सा योजना है दोस्तों? योजना से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, सुघर पढ़वैया योजना। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रदेश के किस जिले में 660 मेगावाट के दो नए बिजली संयंत्रों की स्थापना की जाएगी? कौन से जिले है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन में हम सी ऑप्शन के साथ जाएंगे, कोरबा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में छत्तीसगढ़ से किसे संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है? किनको किया गया है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए, तीजन बाई। अगला क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ से किसे लैंड एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? कौन सा नाम है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा C, Naina C Dhakad. Next question देखिए, यूनिसेफ और छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा संयुक्त रूप से राज्य स्तरीय स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार समारोह में स्वच्छ विद्यालय की दिशा में उत्कृष्टता के लिए छत्तीसगढ़ के कितने स्कूलों को सम्मानित किया गया है? कितने स्कूल है दोस्तों? जी दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, 26। 11 जिलों के 26 स्कूलों को। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में कहाँ दिल्ली के तर्ज पर एरो सिटी बनेगी? कहाँ पे बनेगी दोस्तों? कोरिया है, नया रायपुर है, बिलासपुर है या इनमें से कोई नहीं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोग को डिटेल से कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है या डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक खुश रहें, दूसरों को भी खुश रखें। जय हिंद।